हलो बच्चो आज हम करने वाले हैं क्लास वर्क नमबर टू आपको तो पता ही है यह हमारी हिंदी की नोट बुक है और हमने क्या-क्या कंप्लेट किया है क्लास वर्क नमबर वन हमने कंप्लीट कर लिया है आपको पैंसिल से लिखना है मैंने आपको बताया है कोई भी डाक पैंसिल से आपको लिखना है Classwork number आपने 1 complete कर लिया होगा आज हम लोग करेंगे Classwork number 2 सबसे पहले मैंने क्या बताया आपको Classwork number डालना है Top पे, सबसे उपर Classwork number 2 Classwork number 2 डाल दिया अभी क्या बताया मैंने Date आपको डालनी है Date क्या है आज की आज है 17 October October का number मैंने आपको क्या बताया था चलिए चलिए देखिए 16 October का number क्या है 10 अभी October मन्त ही चल रहा है तो हम लोग यहाँ पर डालेंगे 10 17 October Year क्या चल रहा है 2020 Page number हम देख लेंगे यहाँ पर हमने page number 1 डाला है तो यहाँ पर मैं डालूँगी page number 2 See, आपको page number 2 यहाँ डालना है आपको यह वाला काम जो मैं यहाँ कर रही हूँ आपको यहाँ करना है क्यूंकि मैंने इस केस से काम किया है इसलिए मेरा यह वाला पेपर वेस्ट हो गया है यहाँ पर मैं कुछ लिखूंगे तो आपको अच्छे से शोर नहीं होगा ठीक है? तो आप pencil से लिखेंगे तो आपको यहाँ पर लिखना है page number 2 डालके यहाँ पर लिखना है तो आज का आपका क्या है classwork फिर से हम लोग प्राक्टिस ही करेंगे यह हमारा right curve left curve up curve down curve right curve, left curve, up curve, down curve इतना आपको करना है एक और काम करना है यहाँ पर ऐसा चोटा सा right curve ठीक है? यह line line के उपर छोटा सा right curve ओके यह प्राक्टिस आपको करनी है चलिए, सबसे पहले हम इसे से start करते है सबसे पहले sleeping line और यह छोटा सा curve नर्सा एक के नीचे एक करेंगे मैंने आपको बताया है ऐसे ही आपकी notebook neat and clean दिखेगी बीच का जो बड़ा वाला gap है इसे हम छोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे अब ही हमारा right curve इन दोनों lines को touch करते हुए हमें curve बनाना है इन दोनों को touch होना चाहिए आप जल्दी बाजी नहीं दिखाएंगे ठीक है आराम से करेंगे आपको हर पेज पे ए प्लस लेना है ना ए प्लस लेना है तो सुन्दर सुन्दर सा काम भी करना पड़ेगा और जितने भी smart बच्चे हैं वो सुन्दर सा काम करते ही है यह हो गया आपका left curve then आप curve आपको जल्दी बाजी नहीं करनी है ठिक आप आराम से करोगे तो यह है आपका class work number two इसे भी आप अपनी notebook में सुन्दर सा बनाएंगे इसे practice करेंगे चलिए मिलते हैं आपसे दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई बच्चो